दोस्तों, क्या आप जानते हो दुबई में सोना इतना सस्ता क्यों मिलता है और सोना कितने रुपए किलो मिलता है? दुबई में सोना इतना सस्ता है कि दुबई में छोटे-छोटे बच्चे सोने से बनी हुई कार को ड्राइव करते हैं, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख रहे हैं। दुबई में सबसे सस्ता और शुद्ध सोना मिलता है। दोस्तों, सभी के मन में यही विचार आता है कि दुबई में ऐसा क्या है कि वहां पर दुनिया भर के लोग सोना खरीदने के लिए आते हैं। इन सभी चीज़ों को जानने से पहले ये बता देते हैं कि जिस तरह दुबई में टूरिज्म और तेल से पैसा आता है, उसी तरह दुबई में इनकम का बड़ा हिस्सा सोना भी है। इसी कारण दुनिया की बड़ी-बड़ी कंपनियों ने दुबई में शोरूम खोल रखे हैं। हम आपको बताना चाहेंगे कि दुबई में एक गोल्ड सोक जगह है, जहां पर 1000 के आसपास सोने की छोटी-मोटी दुकानें हैं। यहां पर हर रोज हजारों किलो सोने का व्यापार होता है। सोने के आभूषण से संबंधित मेले दुबई में ही लगते हैं। इसी कारण यहां पर लगने वाले सोने के मेले में बड़े-बड़े लोग ही आते हैं। सोने का कच्चा माल साउथ अफ्रीका से लाया जाता है। उसके बाद कच्चे माल से अलग-अलग तरह के ज्वेलरी आभूषण तैयार किए जाते हैं और दुबई का स्टैंप लगने के बाद आभूषण अलग-अलग देशों में खरीद लिए जाते हैं। दुबई से सोने की खरीदारी में भारत और चीन सबसे आगे हैं। आप यहीं से समझ सकते हैं कि दुबई से 1200 टन सोने का व्यापार होता है। दुबई से सोने की खरीद में इंडियन सबसे आगे हैं, क्योंकि दुबई में इंडियन लोग बड़ी संख्या में रहते हैं, जहां 2018 में दुबई जाने वाले भारतीयों की संख्या 20 लाख से अधिक हो गई है। और भारतीय लोगों को सोना कितना पसंद है, ये बात तो आप सब लोग जानते ही होंगे। इसी कारण दुबई में ज़्यादातर लोग भारतीय होते हैं जो सोना खरीदते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान, सिंगापुर और अमेरिका जैसे देश भी दुबई में सोना खरीदने की सूची में शामिल है। दुबई के गोल्ड क्षेत्र में चार हजार छियासी कंपनी, बासठ हजार एक सौ पच्चीस इन्वेस्टर है, जिनमें लगभग साठ हजार पुरुष बिजनेसमैन हैं और बाकी की औरतें बिजनेसमैन हैं। दोस्तों, बीते सालों में दुबई में सोने की बिक्री दो सौ चौहत्तर अरब दरम तक पहुंच गई है, जो कि पिछले साल के मुकाबले बहुत अधिक है। दुबई में 30 देशों से गोल्ड आयात किया जाता है ताकि यहां आने वाले सैलानियों को निराश ना होना पड़े। दुबई की शानो शौकत और रहन सहन को देखा जाए तो आप वहां से समझ जाएंगे कि दुबई पर्यटकों को कितना प्रोत्साहन देता है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि दुबई की आधी से ज़्यादा इकोनॉमी पर्यटकों से चलती है। जब भी आपको मौका मिले दुबई जाने का तो आप गोल्ड सौक मार्केट ज़रूर जाना, जिससे आप समझ सकते हैं कि क्यों पूरी दुनिया दुबई को सिटी ऑफ गोल्ड के नाम से जानती है। अगर एक बार आप इस मार्केट में पहुंच गए तो आपको समझ लग जाएगा कि असली सोने की चमक कैसी होती है। जब आप दुबई के सोने को अपने हाथ में लोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि असली सोना क्या होता है।
दुबई के सोने की इतनी प्रशंसा सुनने के बाद आपके मन में सवाल ज़रूर उठा होगा कि आखिर लोग दुबई से ही सोना क्यों खरीदते हैं। इसके पीछे बहुत से कारण हैं। पहला तो दुबई में सोना बहुत सस्ता मिलता है। दूसरा ये है कि दुबई का सोना शुद्ध होता है। दुबई के सोने में मिलावट नाम की चीज़ नहीं होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वहाँ की सरकार का एक नियम है कि सोने में किसी भी प्रकार की मिलावट बर्दाश्त नहीं की जा सकती है। इसी वजह से सोने की शुद्धता को मापा जाता है। आप यहीं से समझ गए होंगे कि दुबई में जो सोने के मार्केट है उसमें दुबई की सरकार का बहुत अच्छा नियंत्रण है, क्योंकि यहाँ पर आने वाली सभी चीज़ों की पहले पहचान की जाती है। दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें comment बॉक्स में comment करके ज़रूर से बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर से दबाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।